यह दा टिकेट काउंटर देख से बराउनी जंशन का अलग आता है और स्टेशनों से अलग आता है और स्टेशनों से मौना जाता है बरानी को जहां रिफाइंडरी बेगारा बहुत सरा इंडिस्टी बेगारा है तो इसी से रिलएटटिड मैं आपको यह यहां पर रेल्वे जन्क्शं है बराउनी जंक्शन वह आपको दिखाऊंगा और यहां पे कुछ हट के चीज़ तो आपको किया है इस रेले स्टेशन के बारे में आपको बताऊंगा उसके लिए को ब्लॉग में बने रहना होगा सोग ब्लॉग में रहेगा चैनल पर ने है तो उसे प्लीज सब्सक्राइब कर लिजेगा यंद बेल इकन जरू से प्रेस कर लिजेगा कि मिलते हैं बारौणी जंट्शन के के ए बोनी जंट्शन ये इसकॉर हो इन्टेंस गेट है के टेस्ट के देखे बड़ानी जंट्शन वो सामने आफ की फिन बीक हेट है स्टी थिक पीचे बचिये का थी अरों करें की पछे ए पंप्छे जंग्षन का आटो स्टेंड है आटो स्टेंड बस स्टेंड जो पूलीजे सब यह है så एंन गाज यह रहा कैमबस के ठीक सामने यहां रेलवेट कॉनली है दो लुआ को यह आई प्वाटर्स वागरा यह दर बने हुएे देख सकते हैं आप लोग तो गाइज आप चलते हैं अंदर के ठीक बगल में है सुधा का काउंटर जो कि आप आइसक्रीन वेगराद यहां से ले सकते हो और इसके कैमपस के पास यह रहा यह रहा टिकेट काउंटर देख सकते हो बरौनी जंशन का यह ठीक आई डीवी आई का एटियम है कुछ ऐसा दे इनक्वाइज स्टेशनों पर जाने के लिए यह है यहां का इनक्वाइडी पूस्ताच काउंटर अब इस सबसे अलग चीज है वह यह कि यह यहां प्लेटफाउन नमर एक नहीं है अब आपको दिखाता हूं नमर एक नहीं है प्लेटफार्वाइज जंक्शन पे देखने के लिए मिलेगा। दो तीन जलिए आको सामने से लिकाते हैं कि ऐसका सबसे अलग चीज रहे हैं एक नमर्ण हाली मतलब इक नमर्ण ही नहीं जबार आपको मिलेगा दिखने के लिए दो नमर्च अपिर सके उधर तीन नमबर यह देगे हैं प्रेटफर्म नमबर दो मेरे लेप साइड में और राइट साइड में तील ते दर चार्व पांच जो एक नमबर दहीं नहीं है आप सुगाइज आपने कभी देखा ऐसा कि जो भी रेलवे स्टेशन इस्टार्ट होता है वहां प्लेटफर्म नमबर बन जरूर होता है लेकिन यह बरोनी जंक्शन है जहां प्लेटफर्म नमबर एक है ही नहीं यह इसकी यूनिक चीज है या फिर यह अलग है और स्टेशनो से यह इसे अलग बनाता है और स्टेशनों से आपके जानकारी के लिए बता दो तो बरोनी जंक्शन पर टोटल प्लेटफर्मों की संख्या 9 है यह देखे यह है दो वो तीन और फिर उदर चार पांच छे साथ आठ आठ और नौ टोटल यहां प्लेटफर्मों की संख्या 9 ह है और बनावनी जंक्शन सुनपूर रेल मंडल के अंतरगात आता है और इसका स्टेशन कोड है बीजे यू गैज यह बनावनी जंक्शन देख सकते हैं आप लोग काफी अच्छा रेलवे स्टेशन है साब सुत्रा साथ देखें आपको बहुत सारी खाने पर नहीं चैसे र पर ब्रिज है और फिर लिफ्ट की भी सुगधा यहां पर दे रखिए लिफ्ट की सुगधा से लगेज पैसेंजर्स को लगेज ले जाने आने में दिकत नहीं होता है इस ब्रावनी जंक्शन पे ब्रावनी जंक्शन का मेरे साथ बहुत ही दिल का करीब सा रिलेशन जुड़ा हुए यह बहुत पुरानी बात है अब काफी चार-पांच साल पहले हो नहीं अब हालाब से चुछेशन बहुत साथ चेंज होगी है तो यह सुरू से मेरा फेवरेट ट्रेलवे स्टेशन रहा है यह फेवरेट मेरा इसलिए भी रहा है क्योंकि हम मेरा नानीगर पड़ता है सहर सा और सहर सा बाया बरौनी जाना होता है शुरू से अभी वही रास्ता है तो यह बरौनी जंक्शन पे ट्रेन का इंजन वेगरा चेंज होता था कपलिंग किया जाता था आगे से पीछे तो ह पूर कि बहुट ही है Kentucky का थे चाहिब बेही होता था रेलवे के दरफ से लेकिन बहुत ही टेश्टी वा Dowा करता है उसका सब्जी होता था पत्ला सा जो्ता सा होता था लेकिन बहुत ज़्यादा टेस्टी वा करता था इसलिए हम लोग सारे भायबान लोग यहाँ पर काफी देर ट्रेन रुका करता था इसलिए हम लोग खाया करते थे बरावनी जंक्शन पर पूरी सब्जी और बहुत टेस्टी लगता था अनगाईज आपकी जनकारी के लिए बता दूँ तो बरावनी जंक्शन जो है सो भेगुसरा डिस्टिक में पड़ता है और बरावनी जंक्शन का निर्मान यानि ओपन ये हुआ था आज से लगवग 149 साल पहले यानि 1883 में और इसे फुली एलेक्रिफाइट किया गया है 2012 में और यहां पर काफी सारे फैसलिटीज बेटिंग रूम बेगरा की फैसलिटीज बेगरा है ट्वालेट्स बेगरा है और यहां का सबसे नियरेस्ट एयरपोर्ट पड़ता है दरभंगा और उसके बाद फिर पटना एंफिड गया और यह साध एक कैटगरी का रेल्वे स्टेशन इसका दरजा इसे दिया गया है और रोजाना यहां पर लगभग 136 ट्रेनों का हॉल्ट होता है और यहां से और जिनेट होती है ट्रेने 17 और टर्मिनेट भी 17 ट्रेने होती है और बरौनी खास कर थर्मल और रिफाइनरी के लिए फेमस है वसे यहां बरौनी खाद और बरौनी डेरी की भी फैक्टरियाज वगरा है तो यही है हमारा बरौनी जंक्शन जैसा कि मैं आपको पहले ही पता दिया हूं कि यह रिल्वे स्टेशन अलग और रिल्वे स्टेशनों से इसलिए है क्योंकि यहां यह प्लेटफॉर्म जो स्टार्ट होता है यहां पर यह दो नमर प्लेटफॉर्म से स्टार्ट होता है यह एक नमर प्लेटफॉर्म है नहीं जो कि इसे और railway stationo से अलग करता है और unique करता है क्योंकि सब्सक्राइब प्लीज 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 शेयर कर दीजेगा और लाइक कर दीजेगा जो कि आचि आचिता है